Hello everyone, welcome to Study Rapid. Study Rapid में आप सबका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी पेट एग्जाम से रिलेटेड कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो कि डेडिकेटेड है जीके के ऊपर। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज की इस वीडियो में। इससे पहले यदि आप और भी पार्ट्स देखना चाहते हैं, पार्ट वन से लेकर के पार्ट सिक्स तक, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है या आप प्लेलिस्ट पे भी आप जाके देख सकते हैं। Study Rapid के प्लेलिस्ट पे जाइए, वहाँ पे आपके यूपी पेट इंपॉर्टेंट जीके क्वेश्चंस की प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से आप देख सकते हैं। बाकी अगर आप डिस्क्रिप्शन में चेक करना चाहते हैं तो यहाँ पे भी लिंक दिया गया है, क्लिक करके सारे वीडियो जो आप देख सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आज के इस वीडियो में। पहला क्वेश्चन देखते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से रिलेटेड क्वेश्चन है कि भारतीय जो नोट होती है, सौ रुपये की नोट होती है, उसमें जो हस्ताक्षर करता है वो कौन करता है? वो करता है भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर। यानी कहने का मतलब है जो नोट होती है उसमें रिजर्व बैंक का जो गवर्नर होता है प्रेजेंट टाइम पे, वही साइन करता है। उसके साइन के बिना नोट जो होती है वह इनवैलिड होती है। चलिए अगला प्रश्न हम देखते हैं क्या है। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, जियोग्राफी का क्वेश्चन है कि लैंड ऑफ थंडर ड्रैगन किसे कहा जाता है, किस देश को जाना जाता है लैंड ऑफ थंडर ड्रैगन के नाम से? ये देश का नाम है भूटान। भूटान देश है जिसे जाना जाता है लैंड ऑफ थंडर ड्रैगन के नाम से। अगला प्रश्न देखते हैं क्या है हमारा कि भारत सेवक समाज की स्थापना किस महान व्यक्ति ने किया था? ये भी क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसकी जो स्थापना किया था वो किया था गोपाल कृष्ण गोखले ने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है, अंतरिक्ष में पहला सैन्य अभ्यास किस देश ने शुरू किया है? ये क्वेश्चन है बहुत इंपॉर्टेंट और ये है करंट अफेयर्स रिलेटेड क्वेश्चन। तो ये शुरुआत किया है फ्रांस कंट्री ने, जो कि अंतरिक्ष में क्या करेंगे, वो सैन्य अभ्यास करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किसके द्वारा भारत में बेरोजगारी संबंधी आंकड़े जारी किया जाता है? यानी कौन है जो भारत में जो बेरोजगारी होती है उससे रिलेटेड जो मेजरमेंट होता है उसको कौन जारी करता है? तो वो कौन सा संस्था है, उसका नाम है N S S O. N S S O जो जारी करता है बेरोजगारी संबंधित इंडेक्स को। अगला क्वेश्चन क्या है, आईने अकबरी किताब को किसने लिखा है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। ये किताब लिखा है अबुल फजल ने। अबुल फजल ने ये किताब लिखी है और एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो याद रखिएगा इस नाम को। आईने अकबरी किताब को किसने लिखा है? अबुल फजल ने लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है, लखनऊ में एक स्थित है जो आप जानते हैं जिसको बड़ा इमामबाड़ा का जो निर्माण था वो किसने कराया था, यानी उसको किसने बनाया था? बड़ा इमामबाड़ा जो कि लखनऊ में है, इसे बनाया था आसफुद्दौला ने। आसफुद्दौला ने बनाया था बड़ा इमामबाड़ा जो कि लखनऊ में स्थित है। अगला प्रश्न क्या है कि मनुष्य के नाखून किसके बने होते हैं? मनुष्य का जो नाखून होता है वो किस मटेरियल का बना होता है? वो होता है केराटिन का। केराटिन का होता है, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये बायोलॉजी का रिलेटेड क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा इसका नाम। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, कि सबसे पहले किस मुसलमान ने पुराण का अध्ययन किया था? ये किया था अल बरूनी ने। अल बरूनी ने सबसे पहले पुराण का अध्ययन किया था, जो कि एक मुसलमान थे। अगला क्वेश्चन क्या है कि राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? आपको इससे पहले मैंने बताया था कि इंपॉर्टेंट डेज से क्वेश्चन बहुत ही बार एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो याद रखिएगा 4 मार्च को मनाया जाता है राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन क्या है कि भारत के किस राज्य ने स्टूडेंट हेल्थ कार्ड जारी किया है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, तो याद रखिएगा ये राज्य है जम्मू एंड कश्मीर। जम्मू एंड कश्मीर ने शुरू किया है स्टूडेंट हेल्थ कार्ड। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि अब ये यूनियन टेरिटरी है। अगला क्वेश्चन क्या है कि भारत की जलवायु किस तरह की कहलाती है? किस तरह की जलवायु है भारत की? वह है उष्णकटिबंधीय मानसून। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि दिल्ली के सीरी शहर, सीरी शहर का निर्माण किसने करवाया था? ये करवाया था अलाउद्दीन खिलजी ने कराया था सीरी शहर का निर्माण। अगला क्वेश्चन क्या है कि चंद्रशेखर आजाद की मृत्यु किस शहर में हुई थी? ये हुई थी इलाहाबाद में, जो कि अब प्रयागराज हो चुका है। मानसून शब्द की उत्पत्ति किस भाषा से हुई है? ये हुई है अरबी भाषा, यानी मानसून जो वर्ड हम यूज करते हैं हिंदी भाषा में, वो जो लैंग्वेज है प्रॉपर वो है अरबी भाषा है, ना कि वो हिंदी है मानसून वर्ड। तो ये थे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। ये पार्ट 7 है, इसके बाद पार्ट 8 आएगा। यदि आप सबको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को शेयर कीजिए, चैनल पर नए हो जरूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको इस तरह से एजुकेशनल वीडियो मिलता रहे Study Rapid पे। Thank you for watching.